भी कह सकते हैं और आध्यात्मिक पेशकश, धार्मिक पेशकश भी आप कह सकते हैं, जिस रूप में आप इसे देखें। हमारे साथ जुड़ रहे हैं सीधे पंडोखर सरकार जी। पंडोखर सरकार एक ऐसे व्यक्तित्व हैं जिनकी ख्याति पूरे देश और पूरी दुनिया में है, और वो एक ऐसे व्यक्तित्व हैं जो अपने अपनी शर्तों पर, शर्तों से मायने ये नहीं है कि वो कहीं कोई एक तानाशाही भाव रखते हैं, लेकिन वो अपने प्रचार को लेकर या जिस तरह से, क्षमा कीजिएगा कि आज के दौर में हर चीज़ प्रचार के पैमाने पर बहुत तेज़ी से आगे बढ़ गई है, लेकिन पंडोखर सरकार ये मानते हैं कि जो विद्वता या जो ईश्वर की आराधना से जिसका दावा हमेशा होता है कि शक्ति उनके पास है, जिससे वो एक त्रिकालदर्शी अध्येता के रूप में सामने आते हैं, उससे उसका उन्होंने कभी दुरुपयोग नहीं किया है। और यही वजह है कि बहुत सारे आक्षेप, तमाम बातें, इसके बाद भी पंडोखर सरकार की धारा निर्मल रही है और बहती रही है अभी तक, और उनको ढेर सारी शुभकामनाएं हैं कि आगे भी बहते बहती रहे। बहुत स्वागत करता हूं पंडोखर सरकार जी, प्रणाम कर रहा हूं आपको, बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको दीपावली की भी और एकादशी की भी।
सब आपके लिए बहुत बहुत साधुवाद आशीर्वाद। बंसल न्यूज के सभी दर्शकों को पंडोखर धाम की पीठ की ओर से बहुत बहुत साधुवाद आशीर्वाद।
जी
आदरणीय भैया आपको भी, आपके सभी साथियों को भी बहुत बहुत आशीर्वाद है।
जी, पहले तो आप पहले से अधिक युवा दिख रहे हैं, तो क्या इधर कुछ फिटनेस का कार्यक्रम आपने ज्वाइन किया हुआ है क्या? क्योंकि आप काफी फिट, चुस्त, दुरुस्त दिख रहे हैं। जी
हनुमान जी की सेवा करते हैं। हनुमान जी 24 घंटे फिटनेस रहते हैं और फुल तैयार रहते हैं, क्योंकि हनुमान जी महाबली हैं, वीर बजरंगी हैं और वो योग के साधना के तपी योग पुरुष हैं।
<laughs> जी जी, हाँ हाँ
ऐसे हनुमान जी हमारे इष्ट हैं, तो उनकी ही कृपा है कि जिनकी कृपा से मैं आपको फिट दिख रहा हूँ।
जी,
और ये आप सबका बड़ा प्रेम है कि मैं स्वस्थ और निरोग हूँ।
वाह, जी,
आप सबका दुआएं आशीर्वाद है।
वाह वाह वाह, बहुत शुभकामनाएं, आप ऐसे ही रहें और जो भी पीड़ित मानवता है, पीड़ित लोग हैं, उनकी सेवा आप करते रहें। सीधे मुद्दे पर आता हूं। अभी आपसे सब यही जानना चाहते हैं पंडोखर सरकार जी कि मध्य प्रदेश का चुनावी ऊंट किस करवट बैठेगा। तो पहले सीधा सवाल बिना लाग लपेट के मैं आपसे यही निवेदन कर रहा हूं कि मध्य प्रदेश का चुनावी ऊंट किस करवट बैठेगा। जी
देखिए, आपने बहुत अच्छी सुंदर बात कही कि पंडोखर सरकार दरबार में जो भी है पूर्णतः दुनिया में विख्यात है और सिद्ध और प्रसिद्ध है कि यहाँ पर जो भी जानकारी दी जाती है वो 99% भक्तों के हित में होती है और समाज के हित में होती है, राष्ट्र के हित में होती है।
जी।
और इसलिए आपने मुझे यहाँ आज आमंत्रण कर लाइव में लिया है।
जी।
मैं आपके चैनल के माध्यम से इतना ही कहना चाहता हूँ, ये विश्वसनीय और अध्यात्म पुरुष के सामने हमारी वार्ता हो रही है। मैं आपको अध्यात्म पुरुष के माध्यम से ही मानता हूँ, मैं आपको कोई मीडिया वाला मानता ही नहीं हूँ, परंतु लेकिन आप दायित्व तो आपका है तो इसलिए मैं आपको आपकी संस्कृति को बहुत बहुत साधुवाद आशीर्वाद देता हूँ कि खूब आपकी दिनों दिन उन्नति हो।
जी। जी जी जी। हम्म।
और जो आपने प्रश्न किया है वो Madhya Pradesh में जो विधानसभा का जो चुनाव हुआ है, इस समय हमारे Madhya Pradesh के कुशल मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान जी के द्वारा जो भी राज किया गया है उसका फलता रूप से फलित होते हुए लाडली योजना के माध्यम से Madhya Pradesh में काफ़ी जो गिरावट हुई थी उसकी पूर्ति की गई और उसकी व्यवस्था अच्छी बनी है।
जी। जी। जी।
धरातल पे उसका लाडली योजना का बहुत अच्छा चक्र चला। उसका यही कारण माने कि Madhya Pradesh के जो होने वाले जो चुनाव हुआ है, जिसकी जो मत पेटी में बंद हो चुके हैं प्रदेश के, वो एक धरातल पर भरपाई होकर के एक भयंकर टकराव वाला स्थिति बन गई है।
हम्म। जी।
Madhya Pradesh में वर्ष 2018 रिपीट दिखाई दे रहा है।
हम्म हम्म हम्म।
शेष क्योंकि मैं ज्योतिषाचार नहीं हूं, ज्योतिष के अनुसार नहीं बोल रहा हूं, मैं कोई गोचर या किसी गणित के माध्यम से नहीं देख रहा।
जी।
जो मेरी दृष्टि में, जो मेरा अनुभव, जो मेरे अंतर्मन प्रेरणा मिल रही है, उसके मैं आधार पर यही कहना चाहता हूं कि वर्ष 2018 रिपीट और वर्ष 2020, 2021 पुनरावृत्ति।
जी।
मेरा कहने का मतलब है कि वर्ष 2018 को दोहराइए और 2018 के स्थिति में Madhya Pradesh का चुनाव हुआ है, क्योंकि हमारे लिए कमलनाथ जी Madhya Pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री रहे, वर्तमान में हमारे शिवराज सिंह चौहान जी हमारे मुख्यमंत्री रहे, दोनों हमारे पंडोखर सरकार के, उनके बीच के विधायक, उनके मंत्री, दोनों पार्टियों के हमारे प्रिय शिष्य हैं।
जी। जी।
मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि वर्ष 2018 रिपीट और 2020-21 पुनरावृत्ति, ऐसा योग बनता है।
जी।
इस समय कांग्रेस पार्टी सरकार बनाने की स्थिति में 80% से ज्यादा 11/11/2023 को हमने जब देखा तो यह स्थिति सामने प्रकट हुई और उसी के आधार पर मैं बोल रहा हूं कि Madhya Pradesh में जनता का परिवर्तन कांग्रेस की पक्ष में मतदान अधिक हुआ है, लेकिन लाडली योजना Madhya Pradesh में काम की है तो जो भारी अंतर से Madhya Pradesh में परिवर्तन था वह परिवर्तन रुक गया है और टकराव हो गया है।
जी। जी, बहुत सुंदर बात और बहुत बड़ी खबर है ये।
जी भैया,
आ, मैं टीम से आग्रह भी करूंगा कि इसको स्क्रीन पे लगातार ब्रेक करें। पंडोखर सरकार जी का जो उन्होंने 11/11/2023 को देखा है अपनी दिव्य दृष्टि से, उनका कहना है कि पहले टक्कर में बीजेपी उतनी नहीं थी, लेकिन लाडली बहना से फिर वही 2018 की एक बेहद नजदीकी मुकाबले की स्थिति Madhya Pradesh में बन गई है। संकेतों में उन्होंने ये भी कह दिया है कि कांग्रेस एज लेकर चल रही है, लेकिन टकराव जबरदस्त हो गया है, यानी पलड़ा दोनों ही पक्षों में बहुत नजदीकी हो गया है। लेकिन उन्होंने संकेतों में यह भी कहा है कि 2018 की पुनरावृत्ति और 2020-21 की भी पुनरावृत्ति, तो यानी क्या ये राजनीतिक अस्थिरता की तरफ भी संकेत कर रहे हैं पंडोखर सरकार जी? क्योंकि बहुत स्पष्ट वो नहीं कहेंगे इस विषय पर, मैं समझता हूं और हमें उसका सम्मान करना चाहिए, क्योंकि उन्होंने संकेतों में सब कुछ कह दिया है। 2018 और 2020-21 की पुनरावृत्ति, यानी मध्य प्रदेश में बीजेपी कांग्रेस में बेहद नजदीकी टक्कर, राजनीतिक खींचतान, राजनीतिक अस्थिरता, इसकी तरफ संकेत कर रहे हैं पंडोखर सरकार। और मौजूदा मुख्यमंत्री को श्रेय दे रहे हैं कि उनकी लाडली बहना योजना ने काफी नजदीकी मुकाबले में इस टक्कर को बदल दिया है, नहीं तो कांग्रेस, उनका संकेत है कि काफी अच्छे तरीके से आगे बढ़ती हुई पहले नजर आ रही थी। बहुत धन्यवाद करूंगा आपका कि आपने इतना स्पष्ट रूप से देखकर बताया। इस चुनाव में और आपने अपनी त्रिकालदर्शी दिव्य दृष्टि से क्या देखा है? क्या कुछ बड़े चेहरे जो मैदान में उतरे हैं, कुछ उलटफेर होगी या उनकी नैया आसानी से पार हो सकती है, या आपको लगता है कि ये नए चेहरों का चुनाव होगा, नए चेहरे उभर कर सामने आएंगे? जी।
देखिए, मध्य प्रदेश में जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने जो चुनाव लड़ा है, जो हाई कमानों ने के जो वरिष्ठ हमारे नेतागण जो भारतीय जनता पार्टी के थे और जो कांग्रेस के, दोनों ने अपने अपने अच्छे योद्धाओं को सामने खड़ा किया है, एक दूसरे के सामने विपक्ष में खड़ा किया।
जी। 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 जी।
देखिए, जब हम हम तो गुरु हैं तो गुरु के आधार पर ही बोलेंगे, शास्त्र का पुराण का आधार लेंगे। जब कमल व्यूह की रचना हुई, चक्रव्यूह की रचना हुई, तो समस्त योद्धाओं को लाया गया कि विजय पाना है, कैसे पाना चाहिए।
जी।
तो भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ पदाधिकारियों ने नीचे जो वरिष्ठ नेता थे उनको पुनरावृत्ति कर विधानसभा को पार करने के लिए बड़े बड़े योद्धा उतारे, जिसमें यह निश्चित है कि बड़े नेता काफी इसमें पराजय की ओर जाएंगे और कुछ नेताओं के सहयोग से जो सीटें हारे हुए थे वह विजय की ओर जाएंगे।
जी। ये भी एक बड़ी भविष्यवाणी है। भविष्यवाणी क्या, उनकी दिव्य दृष्टि है। उनका कहना है कि कुछ उलटफेर बड़े नेताओं से संभावित है, लेकिन कुछ बड़े नेताओं के माध्यम से आसपास में अच्छा प्रभाव भी पैदा इस चुनाव में उत्पन्न हो सकता है और उसका प्रभाव संबंधित राजनीतिक दल को हो सकता है, वो चाहे बीजेपी हो या चाहे कांग्रेस हो।
पंडोखर सरकार जी, आपने जिस तरह संकेत किया कि राजनीतिक खींचतान से तो मुक्ति इस बार भी दिखती हुई नजर नहीं आ रही है, क्योंकि नजदीकी मुकाबला यानी खींचतान, तो मध्य प्रदेश का भविष्य आप कैसा देखते हैं? क्योंकि ये पांच साल हमारे लिए जो गए पांच साल हैं बहुत चुनौतीपूर्ण रहे। दो साल कोविड, चौदह महीने कांग्रेस की सरकार, साढ़े तीन साल बीजेपी की सरकार, दल बदल, खींचतान, ये इधर जा रहे हैं, वो इधर से इधर आ रहे हैं। क्या ऐसा ही मंजर हमको 2024 से 28 तक देखने को मिलेगा, 23 से 28 तक?
देखिए, मैं आपको बताना चाहता हूं कि मैं एक गुरु हूं। हमारे लिए सभी दल के सभी नेतागण हमारे प्रिय हैं, हमारे हमको चाहने मानने वाले हैं और पंडोखर धाम को अपने आराध्य के रूप में, इष्ट के रूप में मानते हैं। मैं किसी को नीचा या किसी को ऊंचा नहीं करना चाहता हूं। मैं चाहता हूं सबका कल्याण हो, सबका भला हो, सब राष्ट्र हित में आगे बढ़ें, अपने प्रदेश को आगे बढ़ावें।
जी हाँ, जी हाँ,
मध्य प्रदेश में अभी कोई वर्ष दो हज़ार तेईस से लेकर के 2025 तक कोई भी बड़ी दुर्घटना या बड़ी आ, इस प्रकार से अकाल दुर्घटनाएं नहीं होंगी।
वाह, जी।
आ, इस प्रकार से आ, क्या कहा जाए कि पर्यावरण के कारण या वायु विषैली गैसों के कारण कोई बड़ी दुर्घटना मध्य प्रदेश में 2025 तक नहीं दिखाई दे रही है।
जी।
क्योंकि आपने एक बहुत बड़ी बात कही कि पंडोखर सरकार शक्ति के दम पे बोलते हैं, तो निश्चित है हर व्यक्ति अपनी शक्ति, योग्यता और ज्ञान के आधार पर ही बोलता है और हर व्यक्ति की जिम्मेदारी बनती है कि अपनी संस्था का, अपना, अपने इष्ट का, अपने गुरु का नाम मजबूती से रखें और विद्या का प्रचार प्रसार करें।
जी। जी जी बिल्कुल जी।
तो भारतवर्ष में बहुत सारे लोग हैं, जैसे आपने जाना, लेकिन आपने मुझे चयन किया है तो मैं उसी आधार पर कहना चाहता हूं कि मध्य प्रदेश में आने वाले समय में मुख्यमंत्री चेहरा भी चेंज होंगे और 2006 2003 का चुनाव याद आएगा कि आने वाले 2028 तक मुख्यमंत्री तीन मध्य प्रदेश में होंगे, ऐसा योग बनता है एक सरकार में।
ये एक और बड़ी, बहुत बड़ी अपनी दिव्य दृष्टि से भविष्य में झांक कर पंडोखर सरकार बड़ी बात कह रहे हैं कि बड़े राजनीतिक चेहरे जो आला कुर्सी पर आसीन होते हैं वो 2003 की याद दिलाएंगे। मैं आपको याद दिला दूं, 2003 में तीसरा चेहरा थे मुख्यमंत्री का शिवराज सिंह चौहान। पहले उमा भारती जी आई तीन चौथाई बहुमत से, उसके बाद राजनीतिक उथल पुथल हुबली तिरंगा मामले को लेकर हुई और फिर बाबूलाल गौर ने सत्ता संभाली, लेकिन उनके विरुद्ध भी अंदरूनी खींचतान के चलते 2005 में आ, कमान मिली मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को। तो देखिए, ये दिव्य दृष्टि है। तो ये चुनाव न सिर्फ बहुत नज़दीकी टक्कर का चुनाव है, बल्कि बड़े चेहरों के बीच भी यहाँ उथल पुथल हमको देखने को मिल सकती है। और बार बार पंडोखर सरकार बड़ी विनम्रता से ये बात कह रहे हैं कि ये सभी राजनीतिक दल उनके अनुयायी हैं, उनके राजनेता, और वो न किसी को ऊंचा रखते हैं न नीचा रखते हैं। यही संत का संभाव होता है कि वो समान दृष्टि से देखता है और सबके लिए उसके आशीर्वचन होते हैं। आपने बहुत अच्छी बात कही कि 2025 तक मध्य प्रदेश के लिए कोई बाधा नहीं है, आ, कोई भी ऐसी त्रासदी, कोई भी ऐसी दुर्घटना पर्यावरणीय या किसी भी रोग व्याधि से संबंधित। आगे मध्य प्रदेश का भविष्य कैसे देखते हैं पंडोखर सरकार जी? बहुत हम आगे बढ़े हैं, खासतौर से 20 सालों में सड़क, बिजली, पानी में आज ये प्रदेश आत्मनिर्भर।
कि जिसकी भी सरकार आए स्वतंत्र रूप से चलने दे, जिसकी भी सरकार आए, चाहे कांग्रेस की आए चाहे भाजपा की आए, स्वतंत्र रूप से चलने दें, कोई तोड़फोड़ की राजनीति ना करें।
जी जी जी। जी
एक बार अच्छे से देख लिया जाए और प्रदेश की जनता भी मन भर लेगी, क्योंकि पंद्रह साल से हमारी भारतीय जनता पार्टी मध्य प्रदेश में रही, अठारह
जी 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 बिल्कुल ठीक, 18 साल से करीब।
पंद्रह साल अठारह साल लगभग हमारे मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार 2003 से लेकर के 2023 तक।
जी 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 बिल्कुल आपने सही कहा।
आपने अभी भारतीय जनता पार्टी के बीच में कुछ महीने की सरकार आपने कांग्रेस की देखी।
जी।
हम तो चाहते हैं कि जो भी आए दोनों पक्ष के नेता अच्छे से मध्य प्रदेश को प्रबल और समृद्धशाली बनाए।
हम्म
मैं गुरु होने के नाते मैं ऐसा मैं दोनों पक्षों के महायोद्धाओं से निवेदन और प्रार्थना करूंगा कि मध्य प्रदेश हमारा प्रबल हो, राष्ट्र का ध्वजा फहराने के लिए हमारा मध्य प्रदेश आगे बढ़े, ऐसी मैं आप सबसे अपील करता हूं।
हम्म हाँ।
और हमारा साधुवाद आशीर्वाद, यदि चुनाव में पीछे होते हैं तो आगे की तैयारी करें और विजयी होंगे। जो इस चुनाव में हारेंगे आगे के चुनाव में जीतेंगे, ये मेरा आशीर्वाद है। ये नोट कर लीजिएगा पूरी सूची में।
वाह वाह वाह, एक संत की दृष्टि ऐसी ही होती है पंडोखर सरकार जी, बिल्कुल समभाव रहता है उसका। जैसे कृष्ण के पास कौरव और पांडव दोनों गए थे, पहली दृष्टि उनकी दुर्योधन पर पड़ी तो कहा मांगने का अधिकार पहला इनका है। ये नहीं कि पांडवों के प्रति उनकी आसक्ति हमेशा से रही तो पहला अधिकार पांडवों का दें। अब ये दुर्भाग्य है कि दुर्योधन ने कृष्ण को नहीं मांगा, उनकी अक्षौहिणी सेना को मांग लिया। और यही होता है कि कई बार मतिफेर जिसको हम कहते हैं, मतिभ्रम होता है। आ, अंतिम प्रश्न कर रहा हूं पंडोखर सरकार जी, आपने बहुत दिव्य दृष्टि डाली है।
जी जी।
2024 के लोकसभा के रण को लेकर भी आप अपनी दृष्टि से कुछ देख पाए हैं? 2024 का दृश्य राजनीतिक कैसा होगा?
अभी हाल फिलहाल तो मैं
जी जी
अभी हाल फिलहाल तो मैं यही कहूंगा कि मध्य प्रदेश में बहुत अच्छा चुनाव हुआ। इस बार जो शांति भरा संदेश और मैसेज मध्य प्रदेश में रहा, मैं दोनों पक्षों के सभी नेताओं को दिल से साधुवाद आशीर्वाद देता हूं। कहीं ज्यादा लोगों की जान मान नहीं गई, चुनाव बड़ा शांति से हुआ। मध्य प्रदेश का ये रिकॉर्डली चुनाव है कि बहुत बड़ी घटना सामने व्यापक रूप से नहीं आई।
जी।
इसके लिए मैं मध्य प्रदेश के सभी नेताओं को साधुवाद आशीर्वाद देता हूं। और रहा मैंने वर्ष 2024 के लिए, तो ये अभी हाल फिलहाल पूर्णता रूप से मैं नहीं कहूंगा, परंतु 2024 में मध्य प्रदेश की जनता से मैं यही कहूंगा, अभी केंद्र सरकार में माननीय मोदी जी की पुनरावृत्ति होगी, ऐसा मैं अपील भी करता हूं। राष्ट्र हित के लिए, आ, सनातन धर्म के लिए, भारतीय संस्कृति के लिए और राजधर्म के लिए अभी वर्ष 2024 पुनः पंडोखर धाम की पीठ की ओर से मैं मोदी जी के लिए आशीर्वाद की कामना करता हूं, क्योंकि इस समय केंद्र में विकल्प नहीं है। यदि विकल्प होता तो मैं चाहता कि सत्ता अच्छे से चलाएं, राष्ट्र मजबूत हो और देश का परचम, भारत का परचम पूरे दुनिया में झंडा लहराए, ऐसे मैं कामना करता।
जी।
लेकिन इस समय मोदी के अलावा कोई दिखाई नहीं दे रहा। पहले तो मैं मोदी जी के लिए स्वास्थ्य की, निरोगता की और उनके साथ देने के लिए मैं सभी देशवासियों से अपील करूंगा कि माननीय मोदी प्रधानमंत्री जी का मजबूत कर केंद्र सरकार को मजबूत रखें,
वाह, कितनी आपने निर्मल मन से, कितने निर्मल मन से आपने ये सारी बातें कही हैं और आपकी निष्पक्षता को भी मैं प्रणाम करता हूं, क्योंकि आपकी बातें जो आपने अपनी दृष्टि से कही हैं, लेकिन उनके पीछे अगर हम देखें राजनीतिक विश्लेषण की दृष्टि से जो हम लोग करते हैं, तो आपकी बातें एकदम बहुत खरी खरी और सत्य के धरातल पर बिल्कुल ऐसा लगता है कि जैसे आपने काफ़ी पहले ही उनको देख लिया था, और यही आपकी वाणी है।
और ऐसा ही योग है।
और मैं ज़रूर आपसे निवेदन करूंगा कि चुनाव के बाद एक बार और समय।
माननीय मोदी जी के विषय में मैंने वर्ष 2012 में आरएसएस के और बजरंग दल के प्रमुख अधिकारी पदाधिकारियों को मैं इलाहाबाद में संकेत कर चुका हूं।
जी। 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 जी।
2011 में मैं छत्तीसगढ़ में राजिम कुंभ में जो कल्प कुंभ के नाम से स्थापित हुआ है, वहां मैंने बताया था।
जी। जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ।
चित्तौड़गढ़ में अपने सर, अपने आरएसएस के प्रमुख श्री मोहन भागवत जी और भैया जोशी जी के माध्यम से मैंने राष्ट्रीय अध्यक्ष के लिए आ, हमारे अमित शाह जी के नाम पर पंडोखर सरकार के दरबार से घोषणा की गई थी, वहां पर्चा बना के दिया गया था।
हम्म। जी। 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 जी।
उसके बाद मोदी, उसके पहले 2014 में होने वाले चुनाव के पूर्व 2011-2012 में इलाहाबाद में और छत्तीसगढ़ में राजिम कुंभ में हमने माननीय मोदी जी के लिए जो कहा वो हनुमान जी की कृपा से, पंडोखर सरकार की कृपा से वो वाक्य फलीभूत हुए। मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि आगे भी हो राष्ट्रहित में।
वाह वाह, प्रणाम कर रहा हूं आपको और आपसे आग्रह करूंगा कि चुनाव के बाद एक बार और आ, हमें समय दीजिएगा कि हम और विषयों पर भी आपसे बात कर सकें और आपका ये जो स्नेह हमको मिल।
मैं आदरणीय भाई को हमेशा यही कहूंगा कि आप लोग ही एक ऐसे हैं जो राष्ट्र के रक्षक हैं, देश के चौथे स्तंभ हैं, और आपको समय लेने की जरूरत नहीं है, आप तो समय निकाल लेते हैं, ले लेते हैं।
जी।
यही तो नारदों का काम है। नारद तो कहीं भी प्रकट हो जाते हैं, उनकी किसी भी लोक में कहीं भी रोक टोक नहीं है, कोई गेट दरवाजा नहीं है कि कोई देश की चौथी स्तंभ मीडिया को रोक सके।
<laughs> जी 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 जी, वाह वाह वाह
बस न्यायदर्शी मीडिया से मैं अपील यही करता हूं कि राष्ट्र में कल्याण करते रहें और सनातन धर्म के लिए, भारतीय संस्कृति के लिए, हमारा मीडिया, हमारा कानून व्यवस्था के लिए चौथे स्तंभ के रूप में अड़ा रहे, राष्ट्र सुरक्षित रहेगा।
वाह वाह, जी जी जी, हम्म, बहुत बहुत सुंदर, बहुत प्रणाम कर रहा हूं हृदय से आपको प्रणाम, बहुत धन्यवाद। तो ये थे पंडोखर सरकार सरकार जी, जिनका कहना है साफ तौर पर कि मध्य प्रदेश में टसल का चुनाव है, टक्कर का चुनाव है, 2018 दोहराया जा सकता है और 2020 और 21 की पुनरावृत्ति हो सकती है।
आशीर्वाद।
ये शब्द हिंदी का पुनरावृत्ति बताता है कि अतीत दोहराया जा सकता है वर्तमान में या भविष्य में। तो पुनरावृत्ति 2021 की 2018 जैसा दृश्य रहेगा, यानी कांग्रेस बीजेपी के बीच में कड़ी टक्कर, ऐसा पंडोखर सरकार जी का कहना है। और साथ ही उनका यह भी कहना है कि लाडली बहना के जरिए बीजेपी बहुत नज़दीक पहुंच गई है इस लड़ाई में। और उनका ये भी कहना है कि जिस तरह से 2003 और 2005 में जो दृश्य हमने देखा है कि सत्ता के शिखर पर बैठा व्यक्ति यानी मुख्यमंत्री बदला गया था, वो भी इस तरह की दृष्टि की बात करते हैं कि 2023 से 28 के बीच में मध्य प्रदेश में इस कुर्सी पर आसीन ऐसे दो बड़े व्यक्ति चेहरे बदल सकते हैं। तो निगाह रखिएगा, याद रखिएगा इन सारी चीज़ों को और देखिएगा। फिलहाल तो आप बंसल न्यूज़ पर बने रहिए। बंसल न्यूज़ पर खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। मुझे इजाज़त दीजिए, नमस्कार।